How to withdraw cash from ATM machine हेलो दोस्तो यदि आप अपना खुद का वेबसाइट बनवाना चाहते हैं तो हम प्रवाइड करते हैं वेब डेवलोपिंग डिजाइनिंग सर्विसेज हमारे टीम से वेबसाइट बनाने पर आपको मिलेगा फास्ट और क्वालिटी सर्विसेज 24-7 सपोर्ट एटसंस एप् वेबसाइट दिये गई डिटेल्स पर कंटिक करें और आज ही अपना वेबसाइट बनवाए थैंक यू तो दोस्तो अभी हम आ चुके हैं याँ पे एटियम मशिन पर हम आ चुके हैं और दोस्तो एटियम से पैसे निकालने के लिए आपको रिक्वाइर्मेंट होगा जैसे कि आप देख सकते हो मैं एटियम का ओवरव्यू दे देता हूँ जाहिर सी बात है कि आपने पेले कभी एटियम से पैसे नहीं निकालने हूँ यसलिए आप ये वीडियो से लेकर न एन जेरो आपको यह अपर मिलेगा और यहां पे खुश बन से जिसका उप्योग तो उसके बाद यहां से आपका पेसे निकलता है यहां पर आपको ATM card गुसाना है और यहां से आपका receipt निकलता है ठीक है तो दोस्तो हर ATM machine कुछ इस परकार कई आपको दिखाए देगा उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तो सबसे पेले तो आपको यहां पर अपना ATM card गुसाना है ठीक है दोस्तो ATM card को debit card भी कहता है यह दोनों से मी होता है ठीक है तो आपको यहां पर गुसाना है आपका फिर ATM card में debit card लिखा होगा तो आप confuse मत होना ATM card debit card से मी रहता है, और उसके बाद दोस्तों ध्यान रखना कि यहां पर सिर्फ ATM card घुसाना, ATM card debit card जो भी है, ठीक है, यहां पर Metro Card मठ घुसाना, Metro Card से पेसे नहीं निकलता है, ठीक है, तो दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना होगा, वो ATM card घुसा ही है, उसके बाद में वो निकल जाएगा, उसके बाद में जैसे आप गुसाके निकालेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे बताया जाएगा कि आपको किस टाइप का आपको सर्विस चाहिए, ठीक है, यहाँ पे आप नया पीन आप जनरेट कर सकती हो, IMT है, और यहाँ पे banking service है, special प्रशल सर्विस है, रिजर्शेशन से, फीडबेक से, काफी जारा कुछ है यहाँ पर, तो आपको पैसे निकालने के लिए कौन सा सेलेक करना होगा, सबसे उपरवाला, बैंकिंग सर्विसेज, ठीक है, तो दोस्तों आपको यह बैंकिंग सर्विसेज, जो है, कही नीचे दि दिएगा ठीक है और किसी-किसी ATM पे यह बटन नहीं होता है तो आपको यह लिखावा जगे पर यह आपको दबाना होता है ठीक है जिसे आप वहाँ पे दबाएंगे आपको दुस्तरा आपको मेन्यू खुलेगा यहां पे आपको हिंदी या इंग्लिश आपको लेंग्वज स ATM या फिर debit card का जो भी पिन है वो पिन आपको यहां पर भरना होगा यह जो आपको नंबर दिखाए दे रहा है 1 से लेकर 9 और 0 आपको यहां पर आपका पिन भरना होगा जैसे आप पिन भर देते हो आपको यहां पर transaction type आपको select करना होगा आप पेसे transfer करना चाहती हो या फिर balance in square करना है या फिर mini statement देखना है या फिर आपको fast cash चाहिए withdrawal या फिर cash deposit या फिर pinch change तो जाइड सी बात है आप withdrawal करना चाहेंगे तो आपको यह withdrawal दिखाए दे रहा है तो यहीं पी दिखाए देगा यहां पर भी दिखाए दे रहा होगा यहां पर भी दिखाए दे रहा होगा या फिर आपको ATM कार्ट, आप current account से निकलना चाहते है, वो आपको select करना होगा, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर ज्यादा तर रहता है, saving account नहीं रहता है, current account तो business रहता है, यह आपने account खुलवाया है, और आपको पता नहीं है, current है या saving है, तो definitely रहेगा, saving account नहीं रहेगा, ठ कर लिजे, उसके बाद में, आपको यहाँ पर पेसे बढ़ना है, ठीक है, तो दोस्तों पेसे यहाँ पर आपको बढ़ना है, जितना भी पेसे निकालना है, उतना पेसे आप भरिए, लेकिन ध्यान रखिए कि आपका account में कितना पेसे है, उससे ज्यादा आपको नहीं निक तो दोस्तों इसलिए और ATM का कुछ ATM का limit लेता है आप 10,000 से ज्यादा नहीं निकाल सकते हैं इसा limit रहता है यानि कि यह जगे जो होता है वो छोटा होता है एक ही बार में ज्यादा पेसे नहीं निकाल सकता है तो आपके account में एक लाग हो दो लाग भी हो आप ज्यादा एक ही ब कैंसल करने पर आपको फिर से सारा कुछ process new start करना परेगा क्योंकि अभी ATM में जब हम रहते तब हमारे पीशे भी बहुत सारे line रहता है लोगों को भी time देना रहता है इसलिए आपको यह सब cancel वगेरा मत चुईएगा ठीक है आप सिर्फ confirm पे click करने के बाद अभी finally जिस घड किया था वहन निकल जाएगा यहांसे और निकालने के बाद जो है दुस्तों पैसे निकाल लिजेगा और पैसे निकाल के आप की ब्रस में ढाल लिजे वहीं पे आप काउंन मत की commission की जिए the game क्योंकि दो सब्दों वहां पर काउंन करना सही नहीं रहता है आपके पैसे से फटा निकल आहे तो आपको क्या करना होगा वोगो पईसेरे अमिरेट जाके आपको आपका ब्रांच को आपको बता देना होगा ठीक है तो जहां पर आपका man branch रहेगा वहाँ में आपको जाके बता देना होगा आपको वो पेसे आपको return करके दूसरे replace करवा देता है ठीक है तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप जो है किसी भी बैंक में जाके अपना cash जो है आप ATM debit card से आप cash निकाल सकती है इस प्रकार से दोस्तों यह तो मैंने screenshot लेकि मैंने आपको ATM का basics बाते बताया ठीक है यहां से आपको कम से कम 70% मदद मिल गया आपको ठीक है अभी 30% आपका खुद का दिमाग भी लगाना है कि दोस्तों अभी हर ATM में जाके तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा एगी ने तो इसलिए मैंने screenshot मिला के बना के मैंने आपको basics बाते basics से भी ज्यादा बाते मैंने आपको बता दिया है अभी आपके उपर आप जाके कैसे निकालोगे ठीक है मैंने जो process बता है इस process को follow कीजिए आप किसी भी एटीम में जाके पैसे निकाल पाऊगे तो दोस्तों फिलाल को वीडियो में त आपके केर